कार्थिक पूर्णिमा दो हजार तेई, पंचाइग के अनुशार, हर शाल कार्थिक महा की पूर्णिमा तिथी को कार्थिक पूर्णिमा मनाया जाता है, लेकिन इस शाल कार्थिक पूर्णिमा की सही डेट को लेकर लोगों में असमन्यस की इस्तिती बनी हुई है कार्थिक पूर्णिमा दो हजार तेश हिंदु धर्म में हर शाल कार्थिक माहशुकल पच्छ की पूर्णिमा तिथी को कार्थिक पूर्णिमा मनाया जाता है धार्मिक मानता है कि इस दिन पवित्र नदी में इश्नान से व्यक्ति के सभी पाप दूर हो जाते हैं इस सुब मौके पर इश्नान दान के कार्यों से जातक को अच्छे फलों की प्राप्ति होती है और भगवान विश्नु जी की क्रपा बनी रहती है कार्थिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा भी कहा जाता है आईए जानते हैं शाल 2023 में कार्थिक पूर्णिमा का शुब मुहूर्थ, पूजा विधी और महत्तुर पंचान के अनुशार कार्थिक माह के पूर्णिमा तिथी का आरम 26 नुवंबर 2023 को दो पहर 3 बजगर 53 मिनट पर होगा और 27 नुवंबर को दो पहर 2 बजगर 45 मिनट पर शमाप्त होगा ऐसे में उद्यातिती के अनुशार इस साल 27 नुवंबर 2023 को कार्थिक पूर्णिमा मनाया जाएगा इस साल कार्थिक पूर्णिमा पर शर्वार्थ शिद्धी योग और शिव योग बन रहा है इस दोरान धर्म कर्म के कार्यों से जातकों को दोगुना शुब फल मिलते हैं कार्थिक पूर्णिमा पर इसनान दान का शुब महूर्थ ब्रह्म महूर्थ 27 नुवंबर 2023 को 5 अम से 5 उनसट अम अभजीत महूर्थ 27 नुवंबर 2023 को 11 47 अम से 12 30 पीम कार्थिक पूर्णिमा का महतुर्ण धार्मिक मानेता है कि कार्थिक पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में इसनान करने से जातक के सभी पाप नस्ट हो जाते हैं और भगवान विश्नु के साथ माता लक्ष्मी की क्रपा भी शाल भर भक्तों पर बनी रहती है इस दिन दान पुन्य के कार्यों से सुख सोभाग में व्रधी होती है और जीवन खुश हाली में वतीत होता है। कार्तिक का महिना बहुत ही पवित्र महिना माना जाता है। मानताओं के अनुशार इस मास में पवित्र नदियों में इसनान करने से मनुश्य के सभी पाप धुल जाते हैं इसी लिए इस इसनान् कार्तिक इसनान या गंगा इसनान का नाम दिया गया है कार्तिक लाश में स्रीय हरी विश्णु जी की आराधना करना बेहद शुब माना गया है भगवान विश्णुने दुनिया को पच्छल प्रलै बचाने के लिए मचली के रूप में अपना पहला अवतार लिया था यह भी माना जाता है कि इस दिन भगवान शिव ने राक्षश तृपुरा शूर का वध किया था और इसलिए इस दिन को तृपुरी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है इस दिन पवित्र गंगा नदी में इश्णान करना बहुत शुब माना जाता है और माना जाता है कि इससे भक्तों को मोच की प्राप्ती होती है कार्थिक पूर्णिमा की पूजा विदी कार्थिक पूर्णिमा के दिन शूर्योदे से पहले उठें इसके बाद पवित मा लक्षमी और विश्नु जी को फल फूल, धूप, दीप और नैवेद अर्पित करें इसके बाद मा लक्षमी और विश्नु जी समेथ सभी देवी देवताओं की आरती उतारें इस दिन रात में चंद्रदेव को पानी में कच्चा दूद मिलाकर जल अरग जरूर दे दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार आएं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और यह वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दें धन्यवाद